युवाओं के सरोकारों का दर्पण नए विचारों का दर्पण नए विचारों का ये है।
नमस्कार। आकाशवाणी की राष्ट्रीय युवा पत्रिका युवा भारती में सभी यंग दोस्तों का स्वागत है। मैं हूं मनोज माइणकर
और मैं हूं नवोदिता मिश्रा।
आजादी के अमृत महोत्सव में देश भर के युवा अपने अपने अंदाज में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, बल्कि विदेशों से भी इस उत्सव में शामिल होने की खबरें मिलती रहती हैं। पिछले संडे को मन की बात में माननीय प्रधानमंत्री ने ग्रीस के कुछ स्कूली बच्चों के गाए वंदे मातरम का उल्लेख किया था। सचमुच सुमधुर प्रस्तुति थी।
इसी भावना से ओतप्रोत उदाहरण हमें अपने स्वतंत्रता संग्राम के दौरान युवा सेनानियों द्वारा दिए गए सर्वोच्च बलिदान के रूप में मिलते हैं। दिसंबर के महीने में विशेष याद आती है दो युवा स्वाधीनता वीरों की, जिन्होंने महज 17-18 साल की उम्र में मातृभूमि की शान की खातिर अपनी जान दे दी। हम बात कर रहे हैं शहीद कनकलता बरुआ और शहीद खुदीराम बोस की। एक बात कहें दोस्तों, मोबाइल पर दोनों हीरोज का नाम सर्च करके देखिए। उनकी जीवनी मात्र पढ़ने से आपकी लाइफ में जरूर आप एक चेंज महसूस करेंगे।
ऐसी ही एक ब्रेव हार्ट थी मणिपुर की युवा वीरांगना Rani Gaidinliu, daughter of the hills. जानते हैं बरतानवी हुकूमत के खिलाफ आवाज उठाना, संघर्ष करना उन्होंने किस उम्र से शुरू किया? मात्र तेरह वर्ष की आयु से। पिछले माह उनके जन्मस्थली पर एक ट्राइबल म्यूजियम की नींव रखी गई, रानी गाइदिन्ल्यू जनजातीय संग्रहालय। इसमें स्वतंत्रता संग्राम की लंबी यात्रा में ट्राइबल कम्युनिटीज के अतुलनीय योगदान के विविध पहलुओं को दर्शाया जाएगा।
मणिपुर वैसे भी एक खूबसूरत राज्य है। नए वर्ष में सभी युवा दोस्तों से कहेंगे, एक ट्रिप वहां की भी बनती है। हार्दिक शुभकामनाएं।
लाई खुबा खुबीगे सनरेम्बी थोरक्लो
ꯅꯍꯨꯝ ꯄꯣꯟꯖꯦꯟ ꯁꯥꯕꯤꯒꯦ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛ
श्वेतपद्मासना देवी श्वेतपुष्पशोभिता श्वेतवीणा धरा नित्या श्वेतगन्धानुलेपना।
युवाओं की संगीत में रुचि होना तो स्वाभाविक सी बात है, लेकिन इस क्षेत्र को कुछ युवा करियर चॉइस के रूप में भी देखते हैं। कैसी होती होगी उनकी दुनिया? चुपके से उसमें झांकने की कोशिश करते हैं, स्टूडियो से बाहर निकलते हैं संगीत का एक रंग महसूस करने के लिए।
समाए मन में तेरे सिलसिले हटाई तूने दिल की बंदिशें जो तू है यहाँ।
हाय, uh, मेरा नाम अर्णव मागो है। मैं एक सिंगर सॉन्ग राइटर हूँ और uh, जब से मैं काफ़ी छोटा था, तेरह चौदह साल की उम्र से I been playing the guitar and I been very heavily involved in music. उसके बाद पूरे स्कूल के टाइम में और हाई स्कूल में और फिर मोस्टली कॉलेज में I picked up song writing as well. So since then I been writing songs.
Arnav, अगर भाषा के तौर पर देखें, जब आप कहते हैं कि आप एक सॉन्ग राइटर हैं, तो जनरली स्पीकिंग हम जो समझते हैं कि जैसे बॉलीवुड में होता है, एक व्यक्ति गीत लिखता है, एक उसकी तर्ज कंपोज करता है, एक गाता है और साथ में ऑर्केस्ट्रा होता है।
Yes.
तो गीतकार और सॉन्ग राइटर में क्या अंतर है?
तो सॉन्ग राइटर जब मैं टर्म यूज़ करता हूँ, बेसिकली I mean कि अ, पूरा सॉन्ग लिखना, पूरा सॉन्ग्स का स्ट्रक्चर बनाना, उसमें लिरिक्स भी आते हैं और उसमें कॉम्पोजिशन भी आती है कि मेलोडी कैसी होगी। So that's what I mean. So I write the lyrics and I compose the melody as well, and I also do the arrangement, जिसमें आता है कि कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट्स होंगे, uh, किस कब एनर्जी बढ़ेगी गाने की और क्या ग्राफ होगा एनर्जी लेवल गाने का।
अर्नव, बैंड्स के कॉन्सेप्ट के सामने तुमने सोलो चूज किया हुआ है, ऐसा क्यों?
जो भी मेरे गाने हैं अ, उनका एक सोलो वर्जन होता है जो मैं बजा सकता हूँ अ, खुद अपने गिटार के साथ, और एक बैंड वर्जन होता है।
हाँ हाँ। हम्म।
तो बस डिपेंड करता है कि क्या लेवल ऑफ इंटीमेसी है गाने की। अगर ज़्यादा बड़ा मतलब ज़्यादा एनर्जी वाला गाना है जिसमें मतलब अ बिगर साउंड, तो उसके लिए मैं बैंड इंगेज करता हूँ।
हाँ हाँ।
लेकिन वो सेम गाना मैं सिर्फ कॉर्ड्स के साथ और ख़ुद गा के भी, भी कर सकता हूँ। That will be a different feeling.
अब जमाना बदल गया है, आज के युग में हमें कैसे बताओगे कि आपका गाना प्रमोट कैसे होता है और पहुंचता कैसे है लोगों तक?
तो आजकल स्ट्रीमिंग काफ़ी बड़ी चीज़ बन गई है।
हम्म।
जैसे अ, ये स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म्स होते हैं, उसके थ्रू डिस्ट्रीब्यूशन होता है और उस पर लोग म्यूज़िक यूजुअली सुनते हैं।
हम्म।
अम, तो उसका फ़ायदा ये है कि काफ़ी कम you know cost पे डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं गाना पूरी दुनिया में।
हम्म।
अ, वो एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल हो जाता है जहाँ पे कोई भी सुन सकता है पूरी दुनिया में। और अ, तो उससे फिर डिस्ट्रीब्यूशन और अ, गाने को एक्सपोजर जो मिलता है उसका प्रोसेस थोड़ा आसान हो गया है कंपेयर टू जो पहले होता था।
कोई रिटर्न्स तो मिलने चाहिए ना, तो इसमें क्या पॉसिबिलिटीज आप देखते हैं ये जो रिलीज करना है म्यूजिक को कमर्शियल उसमें, how does it work?
आपको बेसिकली एक ऑडियंस गैदर करनी होती है, एक ब्रांड बनाना होता है अपना, और फिर वो ब्रांड आप मोनेटाइज कर सकते हो किसी भी तरह से। सबका अलग तरीक तरीका होता है करने का।
हाँ।
मोस्टली ये होता है कि आपने एक ऑडियंस बनाई और लाइव शोज़ होंगे तो वो एक काफ़ी बड़ा रेवेन्यू का सोर्स होता है। तो अ, सबका बिजनेस मॉडल हर एक म्यूजिशियन का अब काफ़ी अलग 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 है क्योंकि वो काफ़ी अलग तरह से मोनेटाइज करते हैं।
देखो, तीन दिन बाद नया साल आ रहा है, सन 2022। अपने युवा दोस्तों के लिए एक होप पर थोड़ा सा टिका हुआ, अपने दोस्तों को विश करो हैप्पी न्यू ईयर।
काली इमारतों के रंगी बनावटों के बाहर भी तो एक होगी दुनिया। रोज की शिकायतों के दोहराती बातों के शहर में अब तो कुछ ना रखा। आ चले हम।
ये था म्यूजिक का एक रंग अर्नव मागो के संग। अब देखते हैं एक दूसरा रंग। पिछले दिनों जाने माने युवा सरोद वादक अयान अली बंगश आकाशवाणी के प्रोग्राम म्यूजिक माएस्ट्रोस के लिए स्टूडियो आए थे। हमने उनकी संगीत यात्रा से कुछ लम्हे चुराए आपके लिए।
संगीत की जो यात्रा होती है, it's a life long commitment. हर किस्म की चीज़ कर सकते हैं आप, क्योंकि मेरा जन्म एक ऐसे घर में हुआ जहाँ बहुत जनरेशन से संगीत घर में रहा है। मेरे वालिद साहब सिक्स जनरेशन है। एक बच्चे को जो माहौल मिलता है घर में, हम उसी माहौल को अडेप्ट करते हैं।
हम्म।
तो हमारे घर में खाने पीने की तरह संगीत रहा है घर में।
हम्म, हम्म।
तो इससे पहले कि होश संभाला सरोद ऑलरेडी बजाने लग गए थे, और इससे पहले कि और होश संभाला ऑलरेडी स्टेज में थे। <laughs> यही है कि ये ऐसा फील्ड है कि आपको रोज़ कुआँ खोदना है। You as good as your last concert, again you have to start over.
सुविख्यात सरोद वादक उस्ताद अमजद अली खां के सुपुत्र और शिष्य होना, कैसा होगा ये रिश्ता?
रिश्ता बचपन में ज़्यादा पिता और बेटे का था, because as children you know we got away with many things. और वो रियलाइजेशन कि वो गुरु कब बनते हैं और पिताजी कब बनते हैं, वो एक कन्फ्यूजन रहा। लेकिन you know it's a dual relationship.
हाँ।
जैसे अगर वो आए रूम में तो सारे शागिर्द लोग खड़े हो गए इज्जत देने के लिए, हम बैठे हुए थे, मैं आठ साल का था शायद।
हम्म, हम्म। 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 हम्म, हम्म।
लेकिन वो realisation I developed it myself. तो देन जब उम्र बढ़ी, then you know I kind of adapted to what I thought, कब वो गुरु है, कब पिता है, कब उस्ताद है।
हम्म।
तो अभी रिश्ता आई थिंक अब ज़्यादा उस्ताद शागिर्द का ज़्यादा है शायद, लेकिन there are pockets of guru son also, तो it's a dual dual relationship.
<laughs>
अब्बा साहब हमारे साथ he was very patient.
Hmm.
He became a more of a father even on stage, you know, to make us shine. उन्होंने अपने बजाने का लेवल बहुत कम कर दिया ताकि हम उभर के आए।
सके।
वो that's when the father takes over the guru, you see.
hmm. आपने और अमान ने मिलकर एक किताब लिखी, अब्बा God's greatest gift to us.
जी जी
बहुत ही खूबसूरत उन्वान है इस किताब का।
जी जी।
इसके पीछे क्या सोच थी, कैसे ये ख्याल आया?
एक्चुअली जो जो जज्बात था वही टाइटल है किताब की।
हाँ, हाँ, क्या बात है।
तो एक्चुअली 2002 में एक चैलेंज था उस, हम लोग we were in our early twenties, लेकिन यू नो बिकॉज दुनिया हमारे पिताजी को एज अ आर्टिस्ट ज़्यादा जानती थी, लेकिन एज सन्स यू नो हमें बहुत सारे एस्पेक्ट्स को टच करना पड़ा that people didn't know about, because being sons you know I didn't want the book to be all sugar and honey.
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। hmm. या।
लेकिन मैन्युस्क्रिप्ट उनको दिखाया हमने <laughs> and he was he felt it's the right time to talk about many things.
हम्म, हम्म, हम्म। hmm. हम्म, हम्म।
अब्बा साहब का स्ट्रगल बहुत इंटेंस रहा, बहुत लाइक ही सेड कि वो बहुत कम उम्र में ही he grew up. It was a struggle even for you know for रोटी कपड़ा मकान ऑल्सो।
हम्म, हम्म।
सरोद वादन के अलावा अयान को संगीत की किसी और विधा में भी रुचि है?
मैंने गाना सरोद के पहले वोकल सीखा, और हम लोग आज भी अ, हमारे जो एक्सपेरिमेंटल शोज होते हैं या fusion, fusion is not the right word, लेकिन कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट्स जो होते हैं उसमें मैं आई डू सिंग और and I enjoy it also.
वाओ! ओके। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
हम हम लेकिन अल्फाजों में ज़्यादा नहीं जाते हैं बिकॉज हमारा ज़्यादा यू नो क्लासिकल टोन।
हम्म, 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 हम्म। 2006 में आपका आया था एक वर्ल्ड फ्यूजन म्यूजिक पर आधारित ये रीइंकार्नेशन एल्बम।
जी जी, दो तीन एल्बम्स में वोकल किया है हमने, अमान भाई और मैंने।
हम्म। हम्म, हम्म।
हीरनोता ए नो ए र र जे नो दे नो र दे रे रे जे धी रे रे र र दे रे नो अंगना मोरे।
संगीत तेरे कितने रंग, प्रस्तुति केंद्रीय हिंदी रूपक एकांश।
पिछले दिनों नई दिल्ली के विज्ञान भवन में आयोजित एक भव्य फंक्शन में महान वैज्ञानिक डॉक्टर यलवर्ती नायुदम्मा को श्रद्धांजलि दी गई। अन्य उपलब्धियों के अलावा 1948 में मद्रास स्थित सेंट्रल लेदर रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना में भी उनका योगदान रहा। लेदर रिसर्च और उससे होने वाले लाभ का दायरा वैज्ञानिक पहलू के अलावा सशक्तिकरण और रोजगार को भी छूता है।
वर्तमान समय में इस अनुसंधान से जुड़े युवा वैज्ञानिक क्या-क्या कार्य कर रहे हैं? हाल ही में इसी संस्था की inorganic and physical chemistry lab के डॉक्टर अमित अशोक वेरनेकर को C S I R young scientist award प्रदान किया गया। अपने रिसर्च के बारे में अमित युवा भारती को बताते हैं।
तो ये पुरस्कार मुझे जैव प्रेरित रसायन विज्ञान के क्षेत्र में नैनो पदार्थों, इंजीनियर और रसायन और जीव विज्ञान में इनके अनुप्रयोग में उनके महत्वपूर्ण योगदान के लिए प्रदान किया गया था। जैव प्रेरित रसायन विज्ञान ये कौन सा विज्ञान है? तो आपको पता ही होगा, सृष्टि ने अनेक से ऑर्गेनिजम्स बनाए हैं, तो उनके लाइफ प्रोसेस जो होता है, उनका जीवन कैसे चलता है, इनके लिए अलग-अलग प्रथीन बनाए गए हैं। प्रथीन मतलब क्या? प्रोटीन्स, एंजाइम्स, उनको कैटलिस्ट बोला जाता है, बायो कैटलिस्ट, जो एक रिएक्शन, एक प्रक्रिया में साथ दे और स्पेसिफिक रिएक्शंस करके दिखाए। हमारा काम, हम वैज्ञानिक, मेरे स्टूडेंट्स और मैं ये करते हैं कि कैसे ये काम कॉपी किया जाए नेचर से, मटेरियल्स में। ये तो थोड़ा चैलेंजिंग है, लेकिन ये कर सकते हैं। तो हमने बहुत सारे प्रयोग किए, जैसे क्रिस्टल सिस्टम इंजीनियरिंग जिसको बोलते हैं, crystal system, core engineering, nano material के। ये कोर इंजीनियरिंग करने के बाद ये जो प्रॉपर्टीज है एंजाइम की, प्रोटीन की, ये हम सॉलिड मटेरियल्स में भी ला सकते हैं। क्यों लाना है ये प्रॉपर्टीज? क्योंकि जब मटेरियल बनता है, एंजाइम की तरह काम करने लगता है, तो उसके बहुत सारे फायदे मिलते हैं हमें। इसका बहुत सारा इंडस्ट्रियल यूज भी है। तो हमारे लैब में हम लोग दो ऐसे काम हैं, फॉर एग्जांपल बायोफाउलिंग। तो शिप्स जब पानी में तैरते हैं तो शिप्स के नीचे निचला हिस्सा जो पानी के कांटेक्ट में आता है, उन पे बहुत सारे विषाणु बैठते हैं, जीव बैठते हैं।
और वहाँ पे ग्रोथ हो जाती है। तो इस ग्रोथ के कारण जो शिप है वो फ्रिक्शन महसूस करता है। फ्रिक्शन महसूस करने के कारण इंजन जो है ज़्यादा ईंधन खाने लगता है और ज़्यादा ईंधन पंप करने से, ज़्यादा ईंधन खाने से, ज़्यादा ईंधन जलने से ये रिलीज करते हैं sulphur dioxide, carbon dioxide, nitrogen dioxide ऐसे गैसेस। तो ये हमारे लिए अच्छे नहीं है क्योंकि ये एनवायरनमेंट को पोल्यूट करता है। तो बायोफाउलिंग प्रिवेंट कैसे करना है? तो generally people use tin based compound होता है, ऑर्गेनो टीन, बट ये बहुत डेंजर कंपाउंड है, डेंजरस है, हार्मफुल है एनवायरनमेंट के लिए। तो हमने सोचा कि क्या हम नैनोजाइम्स जिसको हम बोलते हैं, जो मटेरियल एंजाइम की तरह काम कर सकता है, क्या वो बायोफाउलिंग को प्रिवेंट कर सकता है? हाँ, तो इस एरिया में हम लोग काम कर रहे हैं कि ये बायोफाउलिंग कम कर सके। दूसरा जो एरिया है जहाँ पे हम काम कर रहे हैं वो hydrogen fuel generation. Hydrogen gas है जो जलने के बाद फिर पानी देता है और फॉर एग्जांपल सर्कुलर इकोनॉमी जिसको हम बोलते हैं, ये हाइड्रोजन जलने के बाद पानी देता है, पानी से बाद में फिर से हम लोग हाइड्रोजन निकाल सकते हैं। तो हम इस एरिया पे काम करते हैं कि केमिकल हाइड्रोजन स्टोरेज सोर्सेज जो है उनसे हाइड्रोजन कैसे निकालें, how you can use bio inspired chemistry कैसे यूज कर सकते हैं hydrogen, chemical hydrogen storage sources से निकालने के लिए। तो ये एक सस्टेनेबल गोल्स है। तो हमारी लैब इस सस्टेनेबल गोल्स के आधारित चल रही है। तो जो रिजल्ट मिला है वो बहुत इंपॉर्टेंट है सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए।
सर, और एक प्रश्न पूछना है आपसे कि ये जो है इसके अलावा सीएलआरए में और क्या-क्या काम चल रहे हैं, संशोधन हो या कोई एडवांसमेंट की बात हो, वहां पर क्या काम अभी चल रहे हैं, तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या ट्रेंड है, उस ट्रेंड के हिसाब से उसके अनुसार हमारा भी जो है स्तर बढ़ रहा है या हमारी जो स्थिति है वो क्या है?
अब मैं न्यू डायमेंशन देख रहा हूँ कि लेदर क्षेत्र में भी क्या किया जाए। लेदर प्रोसेसिंग के लिए बहुत सारे केमिकल्स यूज किए जाते हैं, उसके बाद हमें लेदर मिलता है। लेकिन क्या मैं सस्टेनेबिलिटी गोल्स पे फोकस कर सकता हूँ? For example, can I bring nanozymes, enzymes, artificial enzyme, क्या हम ये इस्तेमाल कर सकते हैं लेदर प्रोसेसिंग के लिए? तो लेदर कितना अच्छा बनेगा। तो ये भी एक हमारे लिए इसमें प्रोसेस चल रहा है और हम लोग इसमें रिसर्च काम करके कुछ ना कुछ तो हमें इसका फायदा मिलेगा, क्योंकि नैनोजाइम्स जब यूज किए जाते हैं वो बहुत कम मात्रा में यूज करते हैं, क्योंकि it is like a catalyst. तो ये एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है और लेदर प्रोडक्शन भी बढ़ा सकते हैं। सो इस पे हमारा एक रिसर्च चल रहा है और अपार्ट फ्रॉम that hydrogen और बायोफाउलिंग, ये दो एरिया में हम लोग काम कर रहे हैं।
सेंट्रल लेदर रिसर्च इंस्टीट्यूट के वैज्ञानिक डॉक्टर अमित अशोक वेरनेकर को आपने सुना। स्वरांश सौजन्य, आर सुदर्शन, आकाशवाणी चेन्नई।
Bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. I
अब पढ़ाई से एक ब्रेक लें, थोड़ी साइकिलिंग वाइकलिंग की बातें हो जाएं।
आजकल हमारे अलग अलग शहरों में सुबह सुबह यंग लड़के और लड़कियां हेलमेट आदि पहनकर साइकिलिंग करते हुए नजर आते हैं। साइकिलिंग मैराथन्स भी आयोजित की जाती हैं। युवाओं के साथ इस हवाओं से बातें कराने वाले शौक का क्या संबंध है? रोकते हैं इन्हीं में से एक एडवेंचर साइकिलिस्ट को। टी शर्ट पर नाम लिखा है उमंग भारती।
अ, उमंग, अ, पैशन तो बहुत सारे होते हैं। पैशन बाइकिंग और हाइकिंग और लॉन्ग डिस्टेंस ड्राइविंग को लेके भी होते हैं। ये साइकिलिंग की तरफ मतलब चक्कर क्या पीछे घूम रहा है?
हाँ, अब ये कहा ही जा सकता है कि चक्कर जो है थोड़ा सा पीछे आ रहा है। आदमी अपने स्वास्थ्य को लेके भी अ, इसकी तरफ ज़्यादा रुझान दिखा रहे हैं।
हम्म।
भाई साइकिलिंग करने से जैसे स्वस्थ भी रहता है आदमी और क्लीन भी रहती है दिल्ली हमारी, एक तरीके से पॉल्यूशन नहीं होता। साइकिल आजकल लोग ई बाइक्स चलाते हैं जो बैटरी ऑपरेटेड होती हैं, पैडल बाइक्स भी चलाते हैं।
नहीं, मैं आपकी बात बीच में काटूंगा। अगर ई बाइक का ऑप्शन है आपके पास तो कोई साइकिल क्यों खरीदेगा फिर, ये बताइए।
साइकिल देखिए, वो अलग अलग तरीके के पैशन है। आदमी साइकिल बहुत तरीके से खरीदता है। कई लोग अपने डेली रूटीन के लिए भी खरीदते हैं, कई लोग उसको एक्सप्लोर करने के लिए, वो जगहों को एक्सप्लोर करने के लिए, घूमने के लिए, अपने स्वास्थ्य को ठीक रखने के लिए उस तरीके से साइकिलें लेते हैं कि भाई मैं कहीं घूमने जाऊं और साइकिल पे अ, मन है, मैं साइकिल पे ही जाना चाहता हूं।
हम्म।
एक मेरा पैशन है साइकिल के ऊपर जाने का।
हम्म।
ऑफिस भी कई लोग साइकिल पे जाते हैं आजकल, हम देखते हैं आजकल साइकिल का रिवाज ज़्यादा होते जा रहा है।
हम्म, हम्म, हम्म।
हम स्वस्थ भी रहेंगे और इस बहाने हमारा अपना काम भी हो जाएगा।
एक सवाल मन में यहाँ पर ये आता है कि अगर हम अ, पुरानी साइकिलों के प्रिज्म से देखें इसको कि उस पे मस्कुलर पावर जितनी है आपकी, तो मतलब एक व्यक्ति साइकिल चलाएगा और अ, से आठ किलोमीटर दफ्तर है उसका, तो हाफता हुआ शायद अ, पहुंचेगा वहां पे। क्या आजकल की साइकिलों में ऐसा कुछ नया, मतलब मटेरियल सेंस में देखें उसको, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल्स या वेट ऑफ मटेरियल्स, ये नया क्या मतलब अ, युवाओं में टशन देखने को मिल रहा है?
अ, बाइक जो पुरानी बाइकों की अगर हम बात करते हैं, साइकिल्स की बात करते हैं, तो वो लोहे की बनी हुई होती थी।
हाँ।
मोस्टली कुछ कुछ एल्युमिनियम भी रहता था।
हाँ।
तो वो थोड़ी भारी होती थी।
हम्म।
तो भारी ब- साइकिल को चलाना अपने आप में भी एक परिश्रम होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और उनमें स्पीड्स के नाम पर अगर हम बात करें तो वो सिंगल स्पीड की साइकिल होती है।
हम्म।
तो वो एक ही स्पीड पे चलती हैं। अगर मैं कोई पुल भी चढ़ रहा हूँ तो मेरे को उसी स्पीड पे पुल चढ़ाना पड़ रहा है, क्योंकि पुल चढ़ते हुए ज़्यादा जान लगती है।
हम्म हम्म।
तो आजकल क्या है, साइकिल्स जैसे वैरायटीज बहुत तरीके की आने लग गई हैं साइकिल में।
हम्म हम्म।
आपके लोहे की साइकिल भी आती हैं, एल्युमिनियम भी आती है, उसके बाद आजकल एलॉय की साइकिल्स भी आ रही हैं जो बहुत हल्की होती हैं, और एलॉय से ऊपर सबसे ऊपर आता है कार्बन साइकिल्स, और वो तीन साढ़े तीन किलो के आसपास साइकिल होती हैं, लेकिन उसका प्राइस उस हिसाब से।
हम्म। गियर वाली साइकिलों का हम कुछ सालों से देख रहे हैं कि कई साइकिलों में गियर्स लगे होते हैं। आप ये बताइए कि आपके पास कितनी तरह की साइकिलें हैं?
मेरे पास जो है दो तरीके की साइकिल है, एक तो माउंटेन बाइक है और एक हाइब्रिड है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वैसे बाइक तीन तरीके से आती हैं, माउंटेन बाइक हो गई, हाइब्रिड हो गई, फिर उसके ऊपर आती है रोड बाइक्स।
हम्म।
रोड बाइक्स जो है मोस्टली रेसिंग के काम आती हैं, पतले टायर्स होते हैं, तो जितना कम फ्रिक्शन सड़क पे रहेगा उतनी तेज हम चला सकते हैं उसको।
अच्छा। हम्म।
हल्की होती हैं, गियर्स उसमें काफ़ी रेशोज होते हैं गियर्स के, जो हमें उसको स्पीडली चलाने में मदद करते हैं।
हाँ। इतनी सारी साइकिलों के बीच अगर एक नया कोई युवा है वो अ, शुरू करना चाहता है एडवेंचर साइक्लिंग, चाहे माउंटेन बाइकिंग हो या अ, शहरों में या गांवों में, तो अ, शुरुआत के लिए आपसे छोटे जो युवा हैं जो अभी शुरू करना चाहते हैं, तो उनको क्या बताना चाहोगे कि शुरुआत कैसे करनी है?
शुरुआत करनी है तो आदमी बहुत सारी चीज़ें सोचता है, मैं ये बाइक ले लूँ, वो बाइक ले लूँ, इतनी महंगी ले लूँ, इतनी सस्ती ले लूँ, उससे मतलब नहीं होता।
हम्म। हम्म।
ये अंदर से आप क्या चाहते हो, चला पाओगे नहीं चला पाओगे, हिम्मत तो नहीं छोड़ दोगे बीच में, वो चीज़ भी एक मायने रखती है।
हम्म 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 हम्म, हाँ।
साइकिल चाहे मेरे पास मेरे पास भी पहले एक जो बाइक थी वो नॉर्मल बाइक थी, अब मैं मैं उसको भी चलाता था, सीखा तो मैंने उसी पे ही, अपनी क्षमताओं को बढ़ाया उसके ऊपर, उसके बाद एक दूसरी साइकिल लेके आया जो मैं क्षमता अपनी स्ट्रेंथ बना चुका था, दिखाने के लिए मैंने एक नई बाइक खरीदी जो उससे हल्की थी, गियर्स ज़्यादा थे, तो वो जो मेरी क्षमता बन चुकी थी अब वो उस पर निखर के आई।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म। हम्म। जाहिर सी बात है तुम भी चाहोगे कि बाइक पे मैं लद्दाख चला जाऊं, यहाँ चला जाऊं, जयपुर जाऊं, अमृतसर जाऊं, कहीं भी जा सकते हो तुम, अ, जीप में भी जा सकते हो। तो साइकिल से जाने का मैं ये पूछ रहा हूं, एक भारत अ, श्रेष्ठ भारत के प्रिज्म से।
उनमें भी घूमने का एक अपना एक अलग एक्सपीरियंस रहता है। सिचुएशन, लोकेशन, रूट, ये सब देखते हुए हम डिसाइड करते हैं कि हम क्या चीज़ सवारी क्या पकड़ सकते।
हम्म। हम्म। हम्म।
साइकिलिंग में अ, वो देखिए एक इवेंट बन जाता है कि उस तरीके की रोड पे वो कोई गया हुआ है, मुझे भी वहाँ जाना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक वो होता है ना आदमी के मन में होता है कि हाँ यार वो इतनी सुंदर जगह है, मैं भी जाना चाहता हूँ, साइकिल पे जाके देखता हूँ, चलो बाइक पे तो मैं गया हूँ, साइकिल का एक्सपीरियंस लेके देखता हूँ, साइकिल पे क्या नज़ारे दिखाई देंगे, क्योंकि साइकिल को मैं कहीं भी रोक सकता हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
रोकने को तो मैं बाइक को भी रोक सकता हूँ, मतलब मोटरसाइकिल भी रोक सकता हूँ, गाड़ी भी रोक सकता हूँ, लेकिन बाइक जिस हिसाब से जिस गति में चलती है तो मैं न, उन नज़ारों को अच्छे से देखते हुए, उनका आनंद उठाते हुए आराम से जा सकता हूँ।
हम्म, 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 हम्म। उमंग भारती, आपने आकाशवाणी के लिए इतना समय निकाला और हमारे युवाओं के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
इधर स्पोर्ट्स के क्षेत्र में ये साल हमारे लिए कैसा रहा?
युवा भारती के इस अंक में भारत के खिलाड़ियों द्वारा इस साल अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किए गए प्रदर्शन और हासिल की गई उपलब्धियों के लेखे जोखे के साथ मैं हूं आदेश कुमार गुप्त। इस साल भारतीय खिलाड़ियों के लिए सबसे बड़ी परीक्षा की घड़ी टोक्यो ओलंपिक थे, जहां उन्होंने एक स्वर्ण, दो रजत और चार कांस्य सहित सात पदक जीते। भारत के नीरज चोपड़ा ने ट्रैक एंड फील्ड की एथलेटिक स्पर्धा जेवलिन थ्रो में सत्तासी दशमलव पाँच आठ मीटर तक थ्रो कर स्वर्ण पदक जीता।
मेरे स्पोर्ट्स करियर का सबसे बड़ा दिन आज का, और अपने एथलेटिक्स के लिए और इंडिया के लिए गोल्ड जीता है तो एक बहुत ही बड़ी बात है मेरे लिए।
टोक्यो ओलंपिक में भारतीय खिलाड़ियों की कामयाबी के बाद पैरालंपिक में भारत के पैरा एथलीटों ने भी सफलता के नए कीर्तिमान स्थापित करते हुए पांच स्वर्ण, आठ रजत और छह कांस्य सहित उन्नीस पदक जीते। ओलंपिक और पैरालंपिक खेलों के बाद सर्बिया में हुए विश्व मुक्केबाजी टूर्नामेंट में भारत के आकाश कुमार ने कांस्य पदक जीता।
बहुत टफ था मेडल लेके आना इंडिया के लिए। आशा करता हूँ पहली बार था ये, तो अगली बार पक्का गोल्ड मेडल लेके आऊंगा।
भारत की मनिका बत्रा और अर्चना कामत की जोड़ी ने WTT contender Lasko table tennis tournament में महिला युगल का खिताब जीता। इस साल भारतीय तीरंदाजों के तीर भी पदकों पर लगे। ढाका में हुई एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप में भारत ने एक स्वर्ण, चार रजत और दो कांस्य पदक जीते, लेकिन धूम मचाई स्टार रिकर्व महिला निशानेबाज दीपिका कुमारी ने, जिन्होंने पेरिस में हुए विश्व कप के तीसरे चरण में तीन स्वर्ण पदक जीतकर एफिल टावर जैसी ऊंचाई वाली कामयाबी और खुशी महसूस की। सौरव घोषाल मलेशियाई ओपन स्क्वैश टूर्नामेंट जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बने। भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने एशियन चैंपियंस ट्रॉफी में कांस्य पदक जीता। महिला पहलवान अंशु मलिक ने नॉर्वे में समाप्त हुई विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में रजत पदक जीता। क्रिकेट में भारत ने इंग्लैंड के खिलाफ पहले तो घर में और उसके बाद उसी की जमीन पर खेली गई टेस्ट सीरीज में अपना दमखम दिखाया, लेकिन विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में न्यूजीलैंड से हार गया। लेकिन वो न्यूजीलैंड को अपने घर में हुई दो टेस्ट मैच की सीरीज में एक शून्य से हराने में कामयाब रहा। भारत के लिए सबसे बड़ी निराशा आईसीसी ट्वेंटी ट्वेंटी विश्व के सेमीफाइनल तक भी ना पहुंचना रही, जबकि उसका फाइनल ऑस्ट्रेलिया ने न्यूजीलैंड को हराकर जीता।
वैसे जाते जाते ये साल बैडमिंटन की दुनिया में तब खुशियां भर गया जब भारत के की श्रीकांत ने विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में रजत और लक्ष्य सेन ने कांस्य पदक जीता, जबकि पीवी सिंधु ने वर्ल्ड टूर फाइनल्स में रजत पदक जीता। अब अगले साल भारतीय खिलाड़ियों का लक्ष्य राष्ट्रमंडल और एशियाई खेलों में कामयाबी हासिल करना है।
समय आ गया है वर्ष 2021 को विदा करने का, इससे जुड़ी अच्छी यादें संजोकर रखने का, कड़वी यादों का बैगेज भूल जाने का। 2022 का स्वागत करेंगे खुली बाहों से, पॉजिटिव माइंड से। 31 की पार्टी में इन चीजों का जरूर ध्यान रखें। मिलते हैं अगले वर्ष। मनोज माइणकर
और नवोदिता मिश्रा को अनुमति दीजिए। नमस्कार।
नमस्कार and a very happy new year.
New year.
सरोकारों का दर्पण नए विचारों का, दर्पण नए विचारों का, ये है युवा भारती, ये है युवा भारती, ये है युवा भारती। युवाओं के सरोकारों का दर्पण नए विचारों का, दर्पण नए विचारों का, ये है युवा भारती, ये है युवा भारती, ये है युवा भारती।